आज हम शुरू करते हैं worksheet नंबर वन। ये आपकी Social Study की worksheet है, यानी एसएसटी की। ये दो उसमें आई है, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, तो मैं दोनों मीडियम की बनाऊंगी, आप लोग कर लेंगे। इसको आप लोग ज्योग्राफी में रखेंगे, ठीक है। ये ज्योग्राफी का पार्ट है आपका, यानी कि भूगोल का। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, क्योंकि आपकी एसएसटी की तीन कॉपियाँ होती हैं ना, उसमें एक होता है आपका ज्योग्राफी, एक होता है सिविक्स और एक होता है हिस्ट्री। तो आपको ये ज्योग्राफी में करना है, यानी कि भूगोल की कॉपी में, ठीक है। चलिए तो इसे अच्छे से आप लोग लेबल कर लेंगे, क्लास लिख लेंगे, अपना नाम, अपने क्लास टीचर का नाम और डेट आप लोग डाल लेंगे। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ क्या है, ये आपका ज्योग्राफी का पहला चैप्टर है, सौर मंडल में पृथ्वी, विषय क्या है, खगोलीय पिंड। तो पहले आज आपको खगोलीय पिंड के बारे में पढ़ाया जाएगा। सौर मंडल में जो है ये आपका चैप्टर है। तो देखिए क्या लिखा है, ब्रह्मंडल में सूर्य, चंद्रमा, ग्रहों, सितारों और अन्य निकायों को खगोलीय पिंड कहा जाता है। अब तो खगोलीय पिंड किसे कहा जाता है आपको पता चल गया, यानी कि जो आपका ये आकाश का है ऊपर <clears throat> आसमान से ऊपर की जो दुनिया है, स्पेस जिसे हम लोग कहते हैं, उसके अंदर जो सूरज है, चांद है, कुछ ग्रह हैं, सितारे हैं, ये सब चीज़ें मिलके क्या बनते हैं, खगोलीय पिंड बनते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब आपका क्या लिखा है। कुछ खगोलीय पिंड बहुत बड़े और गर्म होते हैं, कुछ जो है वो बहुत बड़े हैं और गर्म हैं, वे गैस से बने होते हैं, ठीक है। उनका अपना ताप और प्रकाश होता है, जिसका वे बड़े मात्रा जिसका वह बड़ी मात्रा में उत्सर्जन करते हैं। इन खगोलीय पिंडों को तारे कहा जाता है। सूर्य एक तारा है, ठीक है। अब आपसे अगर कोई पूछे तो आप कहेंगे कि हाँ सूरज भी एक तारा है। और आसमान में जितने भी आपको ये तारे वगैरह दिखते हैं, ये सारे गैस से बने हुए होते हैं, तभी इनका अपना प्रकाश होता है, ठीक है। और जो जिनका अपना प्रकाश नहीं होता है, जो रोशनी नहीं करते, उनको हम ग्रह कहते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है, खगोलीय पिंड, कुछ खगोलीय पिंडों का अपना ताप और प्रकाश नहीं होता, यानी वो ना गर्म होते हैं, ना उनका अपना कोई तापमान है और ना ही वो उनके अंदर कोई रोशनी है, ठीक है। वे तारों की रोशनी से जगमगाते हैं, यानी जब तारा उन्हें रोशनी देता है तो वो चमकते हैं, ठीक है। ऐसे पिंडों से ग्रहों, ऐसे पिंडों को क्या कहा जाता है, ग्रह कहा जाता है। जिस पृथ्वी, जैसे कि पृथ्वी है जिस पे हम रहते हैं, ये भी एक ग्रह है, ठीक है। तो ये इस तरह से आपका हो गया। तो अब देखिए अगला क्या लिखा है, ये तारों के समूह द्वारा बनाए गए विभिन्न पैटर्न को नक्ष मंडल कहते हैं, नक्षत्र कहा जाता है, ठीक है। ये नक्षत्र मंडल कहा जाता है किसको, जो तारों के द्वारा बनाया जाता है। तारों के जो कुछ समूह है, जिस तरह से देखिए ये है, ये कुछ समूह है, इनके द्वारा कोई डिज़ाइन बनाई गई है, है ना, उसको क्या कहते हैं, नक्षत्र मंडल, ठीक है। अब यहाँ क्या लिखा है, पृथ्वी की तरह हमारे सौर मंडल में सात अन्य ग्रह हैं, ठीक है। ये सात अन्य ग्रह और है हमारे पृथ्वी सौर मंडल में, एक पृथ्वी, इसके अलावा सात और है, टोटल आठ है। पहले नौ हुआ करते थे, अब एक को हटा दिया गया, प्लूटो को हटा दिया गया है। चलिए पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। तो दिया गया खगोलीय पिंड को परिभाषित करें, यानी खगोलीय पिंड क्या है उसको लिखे, तो आप यहाँ से इसका आंसर लिख लेंगे।
ये देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, ब्रह्मंडल में सूर्य, चंद्रमा, ग्रह, सितारों और अन्य निकायों को खगोलीय पिंड कहा जाता है। तो ये आपका पहले का आंसर हो गया, आप लोग लिख लेंगे। चलिए अगला देखते हैं, ठीक है, ये पहले का आंसर आप लोग लिख लेंगे। अगला क्या लिखा है, एक ग्रह एक तारे से कैसे अलग होता है। तो ठीक है, इसको आप यहाँ से लिखेंगे कि जो ग्रह है उसके पास अपना, अब ऐसा लिखेंगे, ग्रहों के पास अपना ताप और प्रकाश नहीं होता है, और यहाँ लिखेंगे तारों के पास अपना ताप और प्रकाश होता है। ठीक है, इस तरह से ये दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं। जिनके पास ताप और प्रकाश होगा वो क्या होंगे, तारे होंगे, और जिनके पास ताप और प्रकाश नहीं होगा वो क्या होंगे, ग्रह होंगे। यही दोनों में भिन्नता पैदा करते हैं। ठीक है, अब यहाँ लिखा है नक्षत्र मंडल क्या है, तो इसका आंसर आप यहाँ से लिख लेंगे। ये देखिए यहाँ लिखा है कि तारों के समूह के द्वारा बनाए गए विभिन्न पर्यटनों को नक्षत्र मंडल कहा जाता है, जो यहाँ के आपको दिखाया गया है। ठीक है, इसके अलावा आपका लास्ट क्वेश्चन है, हमारे सौर मंडल में कितने ग्रह हैं, तो आप लिख देंगे हमारे सौर मंडल में कुल आठ ग्रह हैं। क्या लिखेंगे, हमारे सौर मंडल में कुल आठ ग्रह हैं। अन्य को काट देंगे यहाँ पे, टोटल लिखने ना, तो टोटल कितने हैं, आठ। देखिए one two three four five six seven eight. इसके बाद यहाँ लास्ट में एक प्लूटो होता था, उसको हटा दिया गया, उसको अब कहा गया है कि ये ग्रह नहीं है, ये एक तारा है। ठीक है, तो इस तरह से आपकी वर्कशीट पूरी होती है। आज की वर्कशीट में इतना ही। आपको सैटरडे को इस तरह से कोई भी वर्कशीट नहीं आएगी, लेकिन अगर आप उर्दू वाले बच्चे हैं तो बेहतर ये होगा कि आप लोग एक एक चैप्टर करके अपना काम करना शुरू कर दें। अगर आप संस्कृत वाले हैं तो भी आपसे मेरी यही राय है कि आप लोग भी अपनी कॉपी पे सैटरडे को एक चैप्टर ज़रूर करा करें और उसे लर्न भी किया करें, क्योंकि जैसे ही स्कूल खुलेंगे आप लोग के एग्जाम्स आ जाएंगे, फिर आप लोग उर्दू संस्कृत नहीं पढ़ पाएंगे और स्कूल की तरफ से भी आपको उर्दू और संस्कृत का कोई काम नहीं दिया जा रहा है अभी तक। ठीक है, चलिए तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.